हेलो मेरे प्यारे जुनूनियंस, कैसे हैं आप? मैं साक्षी केशरवाल, आपकी मैथमेटिक्स मेंटोर, आपकी टीचर और आपकी गाइड। जो भी बच्चे कहाँ से बोलेंगे? यहाँ से दिल से बोलेंगे। तो आज हम लोग करने वाले हैं NCERT को एग्जाम्पलर के questions from lines and angles. अब lines and Angles जैसे हर क्लास में मैम ये चैप्टर स्टार्ट करती है, वो यही बोलती है कि बेटा ये मैम ने पहले पढ़ा रखा, बहुत ब्रीफली अच्छी तरीके से मैंने सारा एक्सप्लेनेशन आपको कर रखा है, राइट। तो आप पहले जाइए वो वीडियो देखिए और उसके बाद आप यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए आएगा। ये सिर्फ और सिर्फ एक प्रैक्टिस सेशन है जहां पर बच्चे अपने टॉपिक से गो थ्रू हैं, then you can see this lecture, otherwise it is not going to be useful. ठीक है, ये आपके कोई काम का नहीं होगा। अब बहुत सारे बच्चे सोचते हैं वाई NCERT Exemplar स्कूल तो नहीं फॉलो करता है, बट अगर आप NCERT Exemplar को बहुत ध्यान से देखेंगे तो NCERT Exemplar में आपके क्वेश्चंस आपके दिमाग को हर जगह से आपसे बोलता है कि yes you should know this. आपका बेसिक्स इतना स्ट्रॉन्ग करता है कि मैं आपको क्या बोलूँ। तो मैं तो यहाँ आपको कुछ क्वेश्चंस कराती हूँ, बट आप सारे क्वेश्चंस अगर करते हो तो that makes you going to concept very strong from, from zero to hundred, zero to hundred तक आपका ये टॉपिक पूरा स्ट्रॉन्ग कर देगा। और इस साल अगर आपने ये टॉपिक स्ट्रॉन्ग कर लिया ना तो नाइन्थ स्टैंडर्ड में यूं ऐसे जाके ऐसे ऐसे घूमोगे आप लोग, right. You will feel like I know everything, I don't have to worry about it, right. आपको एकदम अच्छी फीलिंग आएगी कि यार नाइन्थ स्टैंडर्ड तो बहुत ही ईजी है जब ज्योमेट्री आप स्टार्ट करोगे। तो इस साल अगर आप थोड़ी सी मेहनत करते हो तो आपके लिए अच्छा है, अदरवाइज फिर नाइन्थ में जाके मेहनत करनी पड़ जाएगी, ठीक है। तो नाइन्थ थोड़ा आरामदायक चाहते हो तो इस साल थोड़ी मेहनत कर लो, ठीक है। तो आज अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। ये उन्हीं बच्चों के लिए है जिन्होंने ये पूरा टॉपिक पढ़ रखा है, इसके सारे definitions, adjacent angles, complementary angle, supplementary angle, linear pair क्या होता है, पैरेलल लाइंस क्या होती है, ट्रांसवर्सल क्या होता है, कॉरस्पॉन्डिंग Angles क्या होती है, ऑल्टरनेट Angles क्या होता है, को इंटीरियर Angles क्या होता है। अगर वो आपको डेफिनेशंस क्लियर है तभी आप ये वीडियो देखिए, अदरवाइज पहले आप वो वीडियो देखिए and then see this video, then you will find this, ah I know this, I know this, you will feel like that. Okay, चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। क्या बोला हुआ, चलो भाई फटाफट अपने आप लोगों को हम लोग क्या करेंगे, स्टार वाला मार्किंग सिस्टम रखेंगे। तो फटाफट क्वेश्चन करते हैं। क्या बोला है, the angle between the north east, north east and the north west. तो ये पूरा एंगल नॉर्थ ईस्ट 90 90 कितना हो गया बेटा, 180। तो 180 कौन सा होता है, कॉम्प्लीमेंट्री तो 90 का होता है, एक्यूट तो नहीं बोलेंगे, बोथ ऑब्ट्यूज भी नहीं बोलेंगे, तो क्या बोलेंगे बेटा, सप्लीमेंट्री Angles बोलेंगे, right. Now coming to your next question, it says that which of the following pairs are supplementary. Supplementary angles मतलब क्या बेटा, सम कितना होना चाहिए दो Angles का, 180 डिग्री होना चाहिए। तो इनमें से सम 180 कौन सा है, ये तो नहीं है, कतई नहीं है। ये दोनों एक्यूट एक्यूट नहीं, एक्यूट एक्यूट कभी भी 180 नहीं हो सकते। अब देखो 179 प्लस 2 तो ऑब्वियसली 181 हो गया, तो ये भी नहीं, तो ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो गया, करेक्ट हो गया। इस तरह से ना आप क्वेश्चंस को एलिमिनेट करना सीख सकते हो, हर चीज जल्दी भी की जा सकती है। चलो भाई next question, In a, in a figure a pair of the corresponding angles. Corresponding angles कैसा बनाता है बेटा, एक F बनाता है। कैसा बनाता है, F, ये ऊपर ऊपर वाला, ये इसके बगल बगल वाला, फिर इसके कौन सा बेटा, नीचू नीचू वाला।
कौन सा? ये नीचे नीचे वाला और ये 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 वाला। तो इसमें से कौन सा होगा? ये और ये आपका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, ये और ये आपका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, ये और ये आपका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, अरे अरे सॉरी सॉरी, ये रुको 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 गलत हो गया, ये इसको मैं मिटा दूं, ये वाला और ये वाला आपका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, ये और ये वाला आपका क्या है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है। तो इसमें से चेक कर लो बेटा, 1 6 1 5, 2 6 1 5 3 7 एंड 4 8 आपकी कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है। तो इसमें 1 2 तो नहीं है, 3 6 भी नहीं है, राइट, 3 5 भी नहीं है, और क्या होगा, 3 7 आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Now coming to next question, it says that if two lines are intersected by a transversal then the number of the pairs of the interior angle. अब मान लीजिए आपके पास कोई ऐसा दो लाइन है, यहाँ पर वर्ड मेंशन नहीं किया हुआ है कि वो लाइन पैरेलल है, पर ये क्या हो रहा है, ये वाली लाइन आपकी क्या होगी, ट्रांसवर्सल होगी, राइट। ये आपकी लाइन क्या होगी, ट्रांसवर्सल, ट्रांसवर्सल, ट्रांसवर्सल लाइन है ये आपकी। अब ट्रांसवर्सल लाइन में पूछा हुआ है then the number of pairs, बेटा पेयर्स में बताना है, मतलब पेयर्स मतलब जैसे पेयर्स ऑफ सॉक्स तो मतलब दो होते हैं, पेयर ऑफ शूज तो मतलब दो शूज एक साथ खरीदो, आप एक साथ एक पैर का जूता थोड़ी ना खरीदा, तो पेयर्स, पेयर्स ऑफ सिजर्स बोलते हैं, right. So this means what कि दो चीज एक साथ होंगी, pairs of numbers, that is number of pairs of interior angle on the same side of the transversal. On the same side of the transversal मतलब क्या, लेफ्ट में देखना और राइट में देखना है। तो पहली बात आपका इंटीरियर एंगल कौन सा होगा, एक ये इंटीरियर एंगल और ये इंटीरियर एंगल, एक ये इंटीरियर एंगल और ये इंटीरियर एंगल। तो बोला है सेम साइड, तो मतलब लेफ्ट लेफ्ट वाला देखो और राइट राइट वाला देखो। तो यहाँ पर कितना हो रहा है, ये एक पेयर है और ये कैसा है, दो पेयर। टोटल एंगल चार बन रहे हैं, पेयर्स कैसे बन रहे हैं बेटा, दिस इज व्हाट, इसका मैं 1 और 2, 1 और 2 एंगल 1 एंड एंगल 2 एक पेयर है, है ना, और एंगल 3 और एंगल 4 कैसा है, एक पेयर है। एंगल 3 और एंगल 4 कैसा है बेटा, एक पेयर है। कैसा है, एक पेयर। तो how many pairs are there, simply 2 pairs are there. कितने बेटा, 2 पेयर्स आपके हो जाएंगे। Now next question, fill in the blanks to make the statement true. The two lines, two lines in a plane which never meet at any points are called. बेटा कोई दो लाइन कभी एक दूसरे से नहीं मिल सकती, वो लाइंस कैसी होती हैं, हमेशा पैरेलल लाइंस एक दूसरे से कभी नहीं इंटरसेक्ट करती हैं, है ना। तो हम यहाँ पर क्या वर्ड लिखेंगे बेटा, जल्दी से बोलो, पैरेलल लाइन लिखेंगे। क्या लिखेंगे, पैरेलल लाइंस लिखेंगे। Are called what, parallel lines. Word आगे लाइंस भी होगा। Now next question, the angle of, the angle of linear pair are what. जब हम लोग ने लीनियर पेयर पढ़ा था तो लीनियर पेयर कैसा पढ़ा था, लीनियर पेयर के लिए ये ऐसा होता है, तो ये और ये एंगल दोनों कैसे होते हैं बेटा, पहली बात ये दोनों एंगल एडजेसेंट होते हैं और दोनों का सम कितना होता है बेटा, 180 होता है, है ना। तो पहली बात the linear pairs are what, दोनों Angles कैसे होते हैं बेटा, एडजेसेंट। पहला क्या होता है, adjacent, adjacent, A D A adjacent.
Adjacent as well as कैसे होने चाहिए, दोनों का सम कितना होना चाहिए बेटा, 180 degree. So this is what they should be, what supplementary. कैसे होना चाहिए बेटा, सप्लीमेंटरी, सप्लीमेंट्री Angles होने चाहिए, right. First thing. Now next question, the adjacent angles. Adjacent angle का हम लोगों ने डेफिनेशन क्या पढ़ा था, दो एंगल एडजेसेंट कब होते हैं कि दोनों का क्या हो बेटा, ये एंगल और ये एंगल और ये एंगल, राइट। तो ये एंगल 1 और एंगल 2, तो एंगल 1 और एंगल 2 का क्या होना चाहिए, कॉमन वर्टेक्स लिखा हुआ है, एंड अ कॉमन आर्म। तो बेटा ये बताइए कि आपका ये वाला कॉमन आर्म है कि नहीं है, ये आपका एक कॉमन आर्म होना चाहिए, है ना, कॉमन आर्म होना चाहिए। क्या होना चाहिए, कॉमन आर्म होना चाहिए। तो कॉमन आर्म होना चाहिए एंड, एंड नो कॉमन, कोई ऐसा चीज नहीं होना चाहिए कि दोनों के बीच में कॉमन हो। तो कोई भी एक भी इंटीरियर पॉइंट, अगर मान लीजिए एक इंटीरियर पॉइंट मैंने यहाँ लिया तो ये इन दोनों के बीच में क्या होना चाहिए, कॉमन नहीं होना चाहिए। So no common interior points यहाँ पर वर्ड लिखेंगे, नो कॉमन इंटीरियर पॉइंट्स क्या लिखेंगे यहाँ पर लिखेंगे, नो कॉमन इंटीरियर, कोई भी कॉमन इंटीरियर पॉइंट नहीं होना चाहिए। तो जैसे मैंने ये पॉइंट बनाया ये सिर्फ एंगल 1 का है, मान लो ये वाला पॉइंट बनाया ये सिर्फ एंगल 2 का है, पर इसमें देखो कोई भी कॉमन पॉइंट ऐसा नहीं मिलेगा जो एंगल 1 और एंगल 2 में साथ में एग्जिस्ट करे, right. So no common interior point. तो अभी आपको क्या करना है, ये सब बहुत बेसिक्स होता है, देखो सब डेफिनेशन ही तुम्हारी क्लियर हो रही हैं। अब तुम्हें ये सारी चीजें आ रही होंगी ना बच्चे, तो आपका डेफिनेशन इज लाइक कि मैंने पढ़ा है, मैंने समझा है, मैंने पढ़ा है, मैंने समझा है, या मैंने पढ़ा है कि रटा है। यहाँ से आपकी ये चीज़ें क्लियर होंगी कि आपने रटा है कि आपने पढ़ा है, ठीक है। तो दोनों चीज़ें होती है। The sum of two complementary angle, इसको क्या बोले, state whether the following statements are true और फॉल्स। बेटा टू कॉम्प्लीमेंट्री Angles कैसे होते हैं, जिनका सम 90 डिग्री होता है, और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, दैट इज 180 डिग्री। तो ये स्टेटमेंट कैसा हो जाएगा, this comes out to be what बेटा, फॉल्स। क्या हो जाएगा आपका, फॉल्स आ जाएगा, है ना। नाउ नेक्स्ट क्या बोला है, the sum of two supplementary angle is 180 degree. Yes obviously that's true. क्या लिखेंगे, ट्रू। चलो भाई मुझसे पहले पहले लिखो फटाफट true. Now next, the sum of the interior angle on the same side of the transversal with two parallel lines is what, 180 degree. अभी जो हम लोग ने यहाँ पर बनाया बेटा, यही इसी की बात कर रहा है कि नहीं कर रहा है, टू पैरेलल लाइंस, लाइंस कैसी हैं, पैरेलल है, राइट। लाइंस कैसी हैं, पैरेलल है, और ये आपका ट्रांसवर्सल है, ये आपका कैसा है बेटा, ट्रांसवर्सल लाइन है, ट्रांसवर, ट्रांसवर्सल लाइन है, है ना, ट्रांसवर्सल लाइन है। तो आपका ये एंगल और ये एंगल के बारे में बात कर रहा है आपसे। अरे यार, हम्म, ओके, ये और ये pair that is 1 and 2, और ये किसके बारे में बात कर रहा है, 3 एंड 4। तो ये एंगल 1 and angle 3, angle sorry angle 3 and angle 4 and angle 1 and 2 are what, these are what co interior angles. And co interior angle का सम हमेशा कैसा होता है, 180 होता है। ये हमने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है बेटा? एंगल 1 एंड एंगल 2 तुम्हारा क्या होगा, these are what co interior angles. ये सारे कैसे हैं बेटा, they are what co interior angles. ये कैसे हैं, को इंटीरियर, को इंटीरियर Angles, और उनका सम कितना होता है, उनका सम होता है दैट इज को इंटीरियर Angles. तो इसका मतलब क्या हो गया कि एंगल 1 प्लस एंगल 2 कितना होना चाहिए, 180 degree, and angle 3 plus angle 4 कितना होना चाहिए, 180 degree. They are supplementary. But यहाँ पर बोला हुआ है कि parallel lines that is sum, उनका सम कितना लिखा हुआ है, 90 डिग्री लिखा हो, तो ये क्या हो गया आपका स्टेटमेंट फॉल्स हो गया। ये बेसिकली कैसा होना चाहिए, 180 degree, that it should be complement, sorry it should be supplementary not complementary, right. Now next question, vertically opposite angles are equal. Yes, अगर मान लीजिए आपके पास कोई दो लाइन है, है ना, ये कोई दो लाइन है, तो दो लाइन में कितने एंगल बने, एक एंगल ए और एंगल बी, और ये एंगल सी और एंगल डी क्या होगा, इक्वल होगा। इस तरह से बना दो, they are equal, so that's statement is what simply true. Now next question, क्या दिया हुआ है, in the given figure 4 lines P Q Q R R S and S T are making the letter W, right. इसमें क्या दिया हुआ है कि बेटा पी क्यू वाली line is parallel to what, P Q, P Q R, P Q R is parallel to R S, right. देखो मैंने एक सिंगल लाइन बनाई, देखो मैंने ऐसी लाइन बनाई और ये वाली लाइन बनाई, है ना। फिर दूसरा क्या दिया हुआ है, दूसरा दिया हुआ है कि Q R is parallel to what बेटा, Q R is parallel to S T. जैसे आपको पैरेलल लाइन दे तो सबसे पहले दिमाग में तीन चार तरह के Angles चलाने चाहिए। कैसा, कहीं से कॉरस्पॉन्डिंग एंगल मिल जाए, दूसरा कहीं से ऑल्टरनेट एंगल मिल जाए, कहीं से हमें को इंटीरियर एंगल का सम कितना मिल जाए, 180 डिग्री मिल जाए, या वर्टिकली ऑपोजिट एंगल मिल जाए। पर पैरेलल लाइन्स पे ये तीन चीज तो पहले आपको सोचना चाहिए। वर्टिकली ऑपोजिट Angles भी कर सकते हो, लीनियर पेयर भी चलता है, तो आपको ये सारे एंगल फटाफट आपको दिमाग में लेते हुए चलना। अब यहाँ ध्यान से देखो कि इस वाले लाइन में कि यहाँ पर जब P Q parallel to R S है, देखो तुम्हारा Z बन रहा है कि नहीं बन रहा है, तो ये एंगल और ये एंगल क्या हो जाएगा आपका, इक्वल हो जाएगा, दैट इज ऑल्टरनेट एंगल। तो क्या मैं बोलूं कि P Q is parallel to R S, तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, 39 डिग्री। रीजन क्या लिखेंगे, ऑल्टरनेट एंगल। क्या लिखेंगे, ऑल्टरनेट एंगल लिख देंगे, है ना। अब अगर ये 39 हुआ तो अब यहाँ ध्यान से देखो, अब यहाँ आप ध्यान से देखिए कि यहाँ पर जब यहाँ से ऐसे चले, ऐसे चले और ऐसे चले, ये दोनों लाइंस क्या थी, पैरेलल थी, है ना। तो यहाँ पर ये Angles कैसे हुए, ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे से क्या बना रहे हैं, Z बना रहे हैं। Z बना रहे का मतलब क्या कि they are what, alternate angle से इक्वल हो गए। So we can write that Q R is parallel to S T, तो we can say that is angle Y is equals to what, 39 degree। और रीजन क्या लिख देंगे इसके नीचे, ऑल्टरनेट एंगल।
खत्म, that's it, very easy, very easy, right, very easy. Now coming to next question, It says in the given figure angle 1 and angle 2 of the letter N forming a pair of adjacent angles. तो अगर adjacent angles form कर रहे हैं तो सबसे पहली बात क्या बताओ, adjacent angle होने के लिए सबसे पहले common vertex। तो क्या angle 1 और angle 2 का common vertex है? एंगल 1 का वर्टेक्स ये है और एंगल 2 का वर्टेक्स ये है। तो पहली बात तो यहीं पर ये डिस्क्वालीफाई करके तो बात खत्म। So no, they are not adjacent. लिखेंगे क्या? They are not adjacent, they are not adjacent. Reason, इनका पहला ही पॉइंट क्या है? They don't have common vertex, they don't have common vertex. Simple, इनके पास कॉमन वर्टेक्स नहीं है, खत्म बात। कॉमन वर्टेक्स नहीं तो नहीं है। Now next question, what does the next question says that in the given figure the point A O B are collinear. मतलब क्या, ये एक स्ट्रेट लाइन में लाई कर रहे हैं, है ना। कोलिनियर का मतलब क्या कि they are lying in a what, a straight line. कैसे? एक स्ट्रेट लाइन में है, राइट, स्ट्रेट लाइन। इसका मतलब यही होता है, देखो वर्ड्स को ब्रेक करो। अब यहाँ पर स्ट्रेट लाइन नहीं देके आपको थोड़ा सा घुमा दिया, बोला है कि ए ओ बी कोलिनियर, मतलब क्या, एक तीनों पॉइंट एक लाइन में लाई करे तो मतलब क्या वो स्ट्रेट लाइन है। क्या बोला है, द रे ओ सी, ओ सी कैसा है, रे ओ सी इज परपेंडिकुलर, तो ये एंगल कितना है बेटा, 90 डिग्री है। Check whether angle A O D and angle B O C are what बेटा, कॉम्प्लीमेंट्री और नॉट। ये कितना एंगल दे रखा है, थ्री ए। चलो भाई, चलो चलो, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या, सिंपल सी बात है। हमसे पहला बोला है एंगल ए ओ डी, है ना, और एंगल क्या दिया हुआ है, बी ओ सी, तो ये 100% कॉम्प्लीमेंट्री है। Reason why, reason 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 बेटा मान लो कि तुम्हारे पास पूरा ये एंगल कितना था, 180, है ना, और इसमें से तुमने जब 90 निकाल लिया तो ये और ये बचे हुए एंगल कितने होंगे, राइट। तुम एक बात बताओ, जब तुमने क्या किया, मैं फिर से समझा रही हूँ, फिर से समझा रही हूँ, ये वाला जो एंगल था, ये पूरा एंगल कितना था बेटा, 180, तो ये जो छोटू सा एंगल बीच वाला था वो 90 था, तो ये बचा हुआ एंगल, ये एंगल और ये एंगल कितना होगा, that is angle A O D plus angle B O C will be equals to what, simply 90 degree होगा कि नहीं होगा। देखो हमारे पास वैल्यूज नहीं दी हुई थी, पर हमें क्या पता चल गया कि ये दोनों एंगल्स का 100% सम कितना होगा, 90। हमें एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता पर इट्स ओके। तो ये क्या होगा, यस दे आर कॉम्प्लीमेंट्री। अब क्या पूछा हुआ है, एंगल ए ओ सी, मैं फिर से कर रही हूँ बी पार्ट, क्या लिखा हुआ है, angle A O C and angle B O C. तो एंगल ए ओ सी कितना बेटा, एंगल ए ओ सी ये वाला वैल्यू है, है ना, एंगल ए ओ सी ये है, है ना, और एंगल बी ओ सी कौन सा है बेटा, एंगल बी ओ सी ये है, that is angle B O C ये है। तो ये एंगल प्लस ये एंगल क्या 100% सप्लीमेंट्री है, यस और नो, क्योंकि दोनों कैसे एडजेसेंट है और दोनों कैसे लीनियर पेयर बना रहे हैं। So this is what, that is, uh, this is angle BOC is equals to what, 180 degree, because they are forming what, last में लिख दो linear pair.
क्या लिख देंगे? लीनियर पेयर, खत्म। ये तुम्हें लॉजिकली सोचना था। क्या सोचना था बेटा? Logically you have to think कि ये ऐसे होगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है इन द गिवन फिगर। पहले इस फिगर को ध्यान से देखो, फिगर को ध्यान से देखो क्या दिया हुआ। पहले हम यहाँ पर बनाएंगे कौन कौन सी लाइंस पैरेलल है। क्या बोला है कि ए बी वाली लाइन, ए बी वाली लाइन, ए बी वाली line is parallel to E F. ये मैंने एरो बना दिया, ठीक है। फिर मैंने कलर चेंज किया। फिर बोला है ई डी वाली line is parallel to B C, तो ये वाली लाइन इससे पैरेलल है। अब ये बोला है एंगल ए पी ई 39 है, हमें फाइंड करना है सी क्यू एफ, ये वाला एंगल फाइंड करना है एक्स। अब थोड़ा बुद्धि लगाएं, थोड़ा क्या करना है आपको, बुद्धि का इस्तेमाल करना है। अब पहली बात, कभी भी आपके पास पैरेलल लाइंस दे, मैं बार बार बोल रही हूँ, corresponding angles, alternate angles, co interior angles को ढूंढना स्टार्ट करो। तो पहली बात, अगर ये बेटा 39 है, ये अगर 39 है तो ये भी कितना होगा, 39 होगा। क्यों बनेगा? क्योंकि ये आपका क्या हो गया, ऑल्टरनेट एंगल हो गया। दिखा 39 ऑल्टरनेट एंगल, मैं थोड़ा सा आपसे बना देती हूँ। ये अभी आपका कितना हो गया, 39। रीजन देखो, ये लाइन इसके ब्लू वाली लाइन इसके पैरेलल थी, देखो 39 हो गया। जैसे ये 39 हुआ तो अब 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 देखो ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है, है ना। तो अगर ये 39 होगा तो ये भी कितना होगा, ये भी कितना होगा, 39 होगा। रीजन यहाँ पर क्या लिखेंगे, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल। क्या लिखेंगे बेटा, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल लिख देंगे इसके लिए, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल। और इसके लिए क्या लिख देंगे हम, ऑल्टरनेट एंगल लिख देंगे, ऑल्टरनेट एंगल। अब जैसे हमें ये एंगल मिल गया, ये एंगल मिल गया, तो बेटा 39 और x कैसे एक स्ट्रेट लाइन में बन रहा है कि नहीं बन रहा है? 39 और x क्या बन रहा है, 39 और x क्या बन रहा है, एक लीनियर पेन बन, बन रहा है कि नहीं बन रहा है? They are what in the straight line. तो 39 plus x is what in a straight line, so we, we can find what, 180 से माइनस कर दो and you will get the answer. तो अब यहाँ पर इसको लिख लेते हैं, लिख लेते क्या, सबसे पहले हमको पता है कि A B is parallel to E F, तो can we say that is angle A P E is equals to what, angle P E Q के बराबर होगा कि नहीं होगा? एंगल, एंगल पी ई क्यू के बराबर होगा। तो angle this is equals to what, 39 degree is equals to what, angle P E Q के बराबर हो गया। रीजन क्या लिखेंगे, ऑल्टरनेट एंगल, है ना। पहली चीज आ गई। अब दूसरी बात हमको क्या पता थी, पिंक वाली लाइन, पिंक वाली लाइन क्या थी, पैरेलल थी। तो can we say that second चीज that is E D is parallel to BC. अब can we say that angle P E Q किसके बराबर होगा, तुमने अभी किया, that is B Q F के बराबर होगा कि नहीं होगा। देखो ये सारे जो क्वेश्चंस होते हैं ना, you can do in the figure itself. बढ़िया सा फिगर बनाओ और उसी में सॉल्व कर दो। तो रीजन क्या लिखेंगे, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल।
तो ये कितना हो गया, this is equals to what बेटा, 39 degree, that is angle B Q F, है ना। यहाँ से हमने ये निकाल लिया। अब थर्ड पॉइंट क्या हमने देखा कि angle that is B Q F plus angle C Q F will be equals to what, 180 degree और नॉट, यस और नो। ये एंगल प्लस ये एंगल कितना होगा, 180 डिग्री होगा। तो ये कितना हो गया बेटा, 39 degree plus angle C Q F is equals to what, 180 degree. तो angle C Q F is equals to what, 180 degree minus of 39 degree, which is equals to what बेटा, 141 डिग्री आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। This is how you do it. तो ये आपका क्या हो गया कि जब आपके पास कभी भी क्वेश्चंस आए पैरेलल लाइंस का, तो सबसे पहले दिमाग में ये सारी चीजें चलनी चाहिए। क्वेश्चंस को क्या करो, पहले एक मस्त सा फिगर बनाओ कॉपी पे, पेंसिल से बनाओ, यूज पेंसिल, फिगर को डायग्राम को पेन से बनाना बनाओ, और पेंसिल से पहले क्वेश्चंस को सॉल्व करो। बेसिक बेटा क्लास 7th और टेंथ नाइन्थ स्टैंडर्ड में आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस फिगर में ही सॉल्व हो जाते हैं, उसके लिए ज़्यादा लिखना नहीं पड़ता। Once you have solve the question in the figure itself, बस कुछ नहीं, इस तरह से आपने सारी जानकारी लिख दी कि भाई टीचर को मैंने बता दिया कि मुझे आता है, मैंने कॉपी नहीं किया, ठीक है। तो this is how you do it, right. Now coming to your next question, it says that <clears throat> one pair out of the pairs of the complementary angles, one is two third of the other, find the angles. तो मान लो कि बेटा दो एंगल्स कैसे हैं, कॉम्प्लीमेंट्री। अगर मान लो एक एंगल 40 है तो दूसरा एंगल कितना होता है, 90 माइनस 40। अगर एक एंगल 30 है तो दूसरा एंगल कितना होता है, 90 माइनस ऑफ 30 होता है, राइट। तो मान लेते हैं कि let, let one angle is what, x, तो इसका कॉम्प्लीमेंट एंगल कितना होगा, कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट एंगल कितना होगा बेटा, this is going to be what, 90 minus of x degrees के बराबर होगा, है ना। अगर एक एंगल 30 है तो दूसरा एंगल कितना होगा, 90 माइनस 30। एक एंगल 40 है तो ये कितना होगा, 90 माइनस 40। एक एंगल 35 है तो ये कितना होगा, 90 माइनस ऑफ 35 होगा। तो अगर x है तो दूसरा कॉम्प्लीमेंट कितना होगा, 90 माइनस ऑफ x के बराबर होगा। फिर क्या बोला है, 1/3 is of the other. तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या लिखेंगे, according to the question that is one is, one is, one is like, uh, एक एंगल इसमें से 90 माइनस एक्स को ले लेते, या तुम्हें जो अच्छा लगे that is 2/3 of the other, ये लिखो, या 1 is the 2/3 of the other, कोई भी किसी तरीके से लिख दो। तो या ये चाहो तो ये लिखो, या ये लिख दो कि x is what 2/3 by of 90 minus of x, दोनों बात बराबर कह रहा है कि एक एंगल दूसरे का क्या है, 2/3 ऑफ एक्स, मतलब 2/3 है। ये भी लिखा 1 is 2/3 of the other, ये एंगल इसका 2/3 है। बस अब जो चाहो वैसे सॉल्व करना वैसे सॉल्व करो, चॉइस तुम्हारी होती है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे बेटा, इसमें हम करेंगे 3 को क्रॉस मल्टीप्लाई, तो कितना होगा 3 times of what, 90 minus of x is equals to what, 2 of x. इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो 90 इंटू 3 270, और थ्री इंटू माइनस एक्स कितना हो गया, minus of three x is equals to two of x. अब माइनस थ्री एक्स को उधर भेज दो तो two seventy is equals to what, two x plus of three of x के बराबर होगा। ये उधर जाएगा पॉजिटिव थ्री एक्स हो जाएगा। तो two seventy is equals to what बेटा, फाइव ऑफ एक्स। फाइव क्या है मल्टीप्लीकेशन में, तो it will become into division. Two seventy by five is equals to what, x इसको कैंसिल कर दो, this will be what, five four. तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, एक एंगल फिफ्टी फोर डिग्री आ गई है ना। तो दूसरा एंगल कितना होगा, नाइन्टी माइनस ऑफ फिफ्टी फोर कितना हो गया, तो दूसरा एंगल कितना होगा, नाइन्टी माइनस ऑफ फिफ्टी फोर डिग्री। तो this is equals to what, six and eight minus that is thirty six degrees. इसके दो Angles ही आ गए, खत्म बात, right? Easy, very easy. Now coming to your next question, what does the next question says that, next question says that कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, in the given figure C D intersect the line A B. यहाँ पर लाइंस हैं, क्या बोला है, सी डी एक लाइन है जो ए बी लाइन को इंटरसेक्ट कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। फिर बोला है एट एफ, बोला है angle C F B is fifty degree and angle E F A, that is E F A, ये वाला angle is equals to A F D के बराबर है, ए एफ डी के बराबर है। Then measure the angle E F C को मेजर करके बताना है, ये वाला एंगल हमको फाइंड करना है। This is what you have to find. तो अब यहाँ पर जब कभी भी दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता है तो तुम्हें सबसे पहला क्या मिलता है, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। तो ये एंगल और ये एंगल क्या हो जाएगा बेटा, fifty, reason being vertically opposite angle. अब बोला है ये और ये इक्वल है तो ये भी क्या हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा। अब हमको पता है फिफ्टी प्लस ये एंगल प्लस ये एंगल कितना होगा, one eighty degree, because they form a what, angle on a straight line, ठीक है। तो बस कुछ नहीं करना है। Can we say that angle B F C is equals to what, angle A F D. Reason क्या लिखेंगे, vertically opposite angle, V O A, vertically opposite angle. तो this is come out to be what, fifty degree is equals to what, angle A F D के बराबर हो गया, है ना। अब वी नो, वी नो, हमें क्या पता है, हमें क्या पता है, that is angle A F D is equals to what, angle E F A के बराबर है कि नहीं है। तो ये भी कितना हो गया, फिफ्टी डिग्री हो गया, है ना। अब दूसरी जानकारी, तीसरी जानकारी, ये पहली जानकारी, ये दूसरी बात और ये तीसरी बात। तीसरी बात हमको पता है कि बेटा ये एंगल प्लस ये एंगल प्लस ये एंगल कितना होगा, one eighty degree, because angle made on a straight line is what, simple one eighty degree. तो can we से <clears throat> angle A F E या ई एफ ए, चलो ई एफ ए कर लेते हैं, angle E F A plus angle E F C plus angle, uh, C F B is equals to what, one eighty degree, that is angle on a straight line.
Angle on straight line. तो एंगल ऑन स्ट्रेट लाइन है तो जबकि सब उठाओ वैल्यूज डाल दो, तो this is 50 plus angle E F C is equals to plus 50 is equals to what, 180 degree. अब इतनी मैथ्स तुम्हें आनी चाहिए। अगर ये 50 है, ये 50 है, 100, तो 180 में से 100 माइनस करेंगे कितना होगा, 80 होगा। पर फिर भी हम करके दिखा देते हैं। तो ये कितना होगा, E F C is equals to what बेटा, 180 डिग्री। तो angle E F C is equals to what, 180 minus of 100 degree, which is equals to what, angle E F C is equals to what, simply 80 degree आपका आंसर आ गया। यस और नो? तो यहाँ से बेटा आपका सारा खत्म होता है, right. This is what it's all about the lines and angles. अब lines and angles को आप जितना अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे, जितने अच्छे आप क्वेश्चंस लगा लोगे, पहले तो आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होगा। सारी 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 सेम चीज़ें उठा के आपके पास क्लास 9th में फिर से पटक दी जाएंगी। इस साल पढ़ लिया जिंदगी झिंगा लाला, नहीं पढ़ा तो फिर से मेहनत करना, ठीक है। तो चॉइस आपकी है, keep on working hard, keep on practicing. मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, tata and take care.